Shree Shivay नमस्तुभ्यम, har har Mahadev. Narmada Shiv Mahapuran की कथा के दौरान कल गुरुजी ने पशुपति व्रत में जो प्रसाद बनाते समय एक विशेष सावधानी या एक विशेष जानकारी हम सब दी को दी है। वो गुरुजी कहते हैं, आप जब पशुपतिनाथ व्रत में प्रसाद तैयार करें, जैसे कि प्रसाद इतना मंदिर में ले जाया जाता है कि उसके दो भाग मंदिर में भगवान शिव को समर्पित किए जाते हैं और एक भाग उसमें से लेकर अपने घर की तरफ लाकर प्रसाद के रूप में उसे खाकर व्रत को खोला जाता है। तब गुरुदेव कहते हैं, एक बात का ध्यान रखिए कि प्रसाद बनाते समय इतना ही प्रसाद बनाइए जिससे कि आप महादेव को समर्पित कर सके और थोड़ा सा स्वयं खा सके। यह नहीं कि पूरा परिवार ही उसे खाए। कहने का अर्थ है कि महादेव के नाम का ही यह प्रसाद बनेगा और महादेव को ही यह प्रसाद समर्पित किया जाएगा। गुरुजी के कहने का अर्थ आप सभी समझ रहे होंगे। कई बार महिलाएं होती हैं, हम सोचते हैं कि प्रसाद बना रहे हैं तो चलो सभी लोग इसका जो है इसे खा लेंगे, या इतना बना लेते हैं कि महादेव को भी इसे चढ़ा ले, स्वयं भी इसको प्रसाद के रूप में खा ले, परिवार के सदस्य भी इसे खा ले। परंतु नहीं, गुरुदेव कह रहे हैं कि प्रसाद इतना ही बनाएं कि और महादेव का स्मरण करते हुए बनाएं, महादेव के लिए ही बनाएं, जिससे कि आप इतना ही प्रसाद बनाइए जो कि आप दो भाग मंदिर में कर सके और एक भाग अपने लिए ला सके। ऐसे में यही इसका निष्कर्ष निकलता है कि नाप कर इस अनुसार प्रसाद बनाया जाए। इसके बाद जो बच जाए भगवान को समर्पित करने के बाद या आपके खाने के पश्चात जो बच जाए वह जो है बच्चों को प्रसाद के रूप में दिया जा सकता है। परंतु पहले से ही आप सोच लें कि इतना बना लूं कि मेरे बच्चे भी इससे खा लें, परिवार के सदस्य भी इससे खा लें और सभी की पूर्ति हो जाए, यह सही नहीं है। निरंतर मुख से और मन में भगवान शिव के लिए और शिव के नाम का ही प्रसाद बनाया जाए और इतना ही बने तो काफ़ी उत्तम है। बच जाए तो कोई दिक्कत नहीं है। देखिए, बचा हुआ तो प्रसाद के रूप में शास्त्रों में कहा गया है बांटा ही जाता है, परंतु पहले से ही यह धारणा करके करना उचित नहीं है। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा हो तो har har Mahadev लिखना ना भूलें। जय माता दी, राधे राधे।